अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी lucknow स्पेशल tale hue aloo gosht ka salan की रेसिपी, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा, एकदम देग स्टाइल। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और रेसिपी पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं। तला हुआ आलू गोश्त बनाने के लिए देखिए हमने यहाँ पर लिया है 800 ग्राम gosht और अच्छे से क्लीन कर लिया है। और देखिए यहाँ पर हमने लिए हैं 500 ग्राम आलू, जिसको दो दो पीसेस में कट कर लिया है छील कर। अब इसको थोड़ा सा ब्रेक कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक टूथपिक की मदद से इसको थोड़ा थोड़ा होल कर लिए ताकि जब हम फ्राई करें ना तो ये अंदर से भी अच्छे से गल जाएं, फ्राई हो जाएं। अब यहाँ पर देखिए ऑयल ऐड कर दिया है। तो यहाँ पर मैं 150 ग्राम ऑयल ऐड कर रही हूँ। वन हाफ टी स्पून ज़ीरा ऐड कर दिया है। ज़ीरे को हल्का सा क्रैकल कर लेंगे। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे आलू और आलूओं को हमें एकदम गोल्डन फ्राई करना है। तो देखिए आलू यहाँ पर गोल्डन फ्राई हो, हो चुके हैं, एकदम अच्छा कलर आ गया है और ये 80% तक कुक भी हो गए हैं। बाकी का 20% जब हम ग्रेवी में डालेंगे तब हो जाएंगे। अब इसी ऑयल में हमने ऐड कर देने हैं दो बड़े मीडियम साइज़ के प्याज ले लीजिए, इस तरह से स्लाइसेस में कट कर कर तो ये ऐड कर देंगे। और इसमें जाएंगे कुछ साबुत मसाले, तो वो देख लेते हैं। मसाला में हमें चाहिए दो, दो से तीन तेज पत्ते, चार लौंग, एक बड़ी इलायची, आधा टीस्पून काली मिर्च, दो हरी इलायची, एक जावित्री का फूल, आधा इंच का दालचीनी का टुकड़ा। तो ये मसाले चले जाएंगे। अब प्याजों को हमें यहाँ पर गोल्डन फ्राई करना है। तो देखिए प्याज गोल्डन फ्राई हो चुके हैं इस तरह से। और जब प्याज गोल्डन फ्राई हो जाए तब इसमें ऐड कर दें यहाँ पर टमाटर। तो देखिए तीन बड़े साइज़ के हमने टमाटर लिए हैं, जिसको इस तरह से बारीक बारीक सा कट कर लिया है। तो ये ऐड कर देंगे और एक मिनट इसको पकाएंगे ताकि टमाटर थोड़े से गल जाएं। ये देखिए इस तरह से टमाटर गलने लगे हैं, मैशी से होने लगे हैं। तब इसमें कुछ पाउडर मसाले जाएंगे। फ्लेम को यहाँ पर लो कर देंगे। पाउडर मसालों में हमें चाहिए तीन छोटे चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच यानी वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर पाउडर आधा टीस्पून हल्दी पाउडर और आधा टीस्पून गरम मसाला पाउडर और टू टीस्पून नमक। तो ये ऐड कर दिया है। इसको हमें मिक्स करना है। फ्लेम को हमने लो कर लिया ताकि मसाले वगैरह जो हैं वो जले ना, और एक मिनट इसको भून लिया है लो फ्लेम पर। अब इसमें gosht ऐड कर देंगे और gosht ऐड करने के बाद अच्छे से इसको हमने मिक्स कर लेना है मसालों के साथ। तो देखिए मसालों के साथ हमने gosht को मिक्स कर लिया। अब इसमें टू टेबल स्पून हम अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे और इसको भी हमने भूनना है।
तो यहाँ पर अच्छे से इसको भून लेंगे अदरक लहसुन के पेस्ट के साथ। फ्लेम को हाई कर लीजिए, हाई फ्लेम पर अच्छे से भून लीजिए ताकि जो अदरक लहसुन का रॉ फ्लेवर है वो निकल जाए। अब gosht अच्छे से भून चुका है तो इसमें हमने देखिए 200 ग्राम दही लिया है। आधा दही अभी ऐड करेंगे, आधा हम बाद में करेंगे। तो आधा ऐड कर दिया है। अब दही डालकर हमें gosht को बहुत अच्छे से भूनना है। जितना अच्छा आप इसकी भुनाई करेंगे ना तो उतना ही अच्छा इसमें टेस्ट आएगा। तो यहाँ पर देखिए gosht बहुत अच्छे से भुनने लगा है, प्याज भी बहुत अच्छे से गल चुके हैं और टमाटर भी अच्छे से मैश हो गए हैं इस तरह के। तो अब gosht को गलने के लिए हम पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं डेढ़ ग्लास पानी ऐड कर रही हूँ क्योंकि हम खुले बर्तन में पका रहे हैं। अगर आप प्रेशर कुकर में बनाएंगे, बना रहे हैं तो एक गिलास पानी ऐड कर लीजिएगा। और देखिए अच्छे से इसको हमने मिक्स कर लेना है और पकने के लिए छोड़ देंगे, इसको कवर कर देंगे। क्योंकि ये बड़े का gosht है तो मैं यहाँ पर 40 से 45 मिनट लो फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ूंगी। अगर आप प्रेशर कुकर में बना रहे हैं और मटन है तो उसमें सिर्फ आधा गिलास पानी ऐड कीजिएगा और सिर्फ 20 मिनट ही इसको लो फ्लेम पर रखिएगा। तो देखिए यहाँ पर gosht को हमने 45 से 50 मिनट हो चुके थे और यहाँ पर gosht अच्छे से गल चुका था, ये देखिए, और अच्छे से हमने इसको भून लिया है और थोड़ा और भून लेंगे। तो देखिए gosht बहुत अच्छे से भून चुका है। तो अब इसमें ऐड करेंगे हम आधा बचा हुआ दही, जो हमने बचा कर रखा हुआ था ना, वो आधा दही इसमें ऐड कर देंगे। अब इसको अच्छे से हमने एक बार और भूनना है। तो सारा काम इसमें भूनने का है, बस सभी चीज़ें डालते जाइए और भूनते जाइए। ये देखिए बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से, उसका टेक्सचर भी बहुत अच्छा हो गया है। तो बस अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे हम तले हुए आलू और तीन हरी मिर्च ले लिए, ये ऐड कर देंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। तो देखिए अच्छे से मिक्स कर लें और आलू हमारे 80% तक पके हुए हैं, बाकी हम 20% अभी जिसमें ग्रेवी के लिए पानी लगाएंगे ना उसमें ये गल जाएंगे। तो हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें पानी ऐड करेंगे ग्रेवी के लिए। तो यहाँ पर डेढ़ गिलास पानी ऐड कर दें ग्रेवी के लिए, या फिर आप थोड़ी थिक रखना चाहते हैं तो एक गिलास पानी ऐड कर लीजिएगा, क्योंकि इसमें आलू भी हैं तो आलू थोड़े गलेंगे भी और वो थो-, थोड़ा सा पानी अब्जॉर्ब भी करते हैं। तो मैंने यहाँ पर डेढ़ गिलास पानी ऐड किया है, तो परफेक्ट है ये। और अच्छे से इसको मिक्स कर लिया। और देखिए यहाँ पर मैंने गर्म पानी का यूज़ किया है क्योंकि गर्म पानी से टेस्ट अच्छा आता है, ठंडा पानी डालते हैं ना कच्चा पानी तो उससे टेस्ट ख़राब हो जाता है। तो बस इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब कवर कर देंगे और फ्लेम को लो कर देंगे, 10 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। तो लो फ्लेम पर हमने 10 मिनट के लिए छोड़ दिया था और ये देखिए यहाँ पर हमने चेक कर लिया था तो आलू अच्छे से गल चुके हैं और बस हमारा ये lucknowi tale hua aloo gosht बनकर तैयार है। ये देखिए बहुत ही टेस्टी। बस इसमें ऐड करना है हमें थोड़ा सा कट किया हुआ हरे धनिया, थोड़ा सा नहीं आप बहुत सारा भी कर सकते हैं क्योंकि सीज़न है हरे धनिया का और नए आलू का, तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो चलिए अब झटपट से इसको सर्व कर लेते हैं। ये देखिए आज बहुत सारा तेल नहीं है इसमें, आप हमेशा कंप्लेंट करते हैं कि बहुत सारा ऑयल होता है आपकी रेसिपी में।
तो इस तरह से आप बनाइए और मुझे कमेंट कर कर बताइए कि आपकी रेसिपी कैसी बनी। तो यहाँ मैं आपको तोड़कर भी दिखाना चाहूँगी, आलू भी अच्छे से कुक हुए हैं और gosht भी अच्छे से कुक हो गया है। तो आप इसको रुमाली रोटी के साथ, तंदूरी रोटी के साथ या फिर नॉर्मल घर की चपाती के साथ सर्व कीजिए। ये देखिए बहुत अच्छे से gosht भी गल चुका है, आलू भी गल चुके हैं। तो आप इस तरह से जाइए, बनाइए और मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए। और हाँ, अभी तक आपने INSTAGRAM या फिर FACEBOOK पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।